Welcome to Intelligentsia Institute. Intelligentsia Institute के चैनल को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। चलिए शुरू करते हैं। कोयला, एक हाँ, कोयला तथा खनिज तेल किस प्रकार का संसाधन है? तो ये है अनव्य। ज्वारीय, पवन, जल तथा भूगर्भिक ऊर्जा, भूगर्भिक ऊर्जा किस प्रकार के संसाधन के श्रेणी में आते हैं? तो ये आते हैं नव्य। ठीक है। किसने कहा कि पर्यावरण प्रबंधन की संकल्पना समानतया पर्यावरण मॉडल से संबंधित होती है? तो इनका नाम है डेनिस मीडोज, और 1971 में जो है इन्होंने ये विचार दिया था। ठीक है। किस प्रकार के मानव ने पर्यावरण को सर्वाधिक क्षति पहुंचाया है? तो प्रौद्योगिकी मानव ने, प्रौद्योगिकीय मानव ने सर्वाधिक क्षति पर्यावरण को पहुंचाए हैं। ठीक है। पर्यावरण प्रबंधन में किस प्रकार के उद्देश्यों की प्राप्ति को प्राथमिकता दी जाती है? तो अल्पकालिक। पर्यावरण की गुणवत्ता व्यक्तिनिष्ठ होती है कि समनिष्ठ? तो ये होता है व्यक्तिनिष्ठ। पर्यावरण प्रबंधन की योजनाओं के स्तरीकरण में किन सिद्धांतों पर यथेष्ट ध्यान अपेक्षित है? तो पारिस्थितिकी के आधारभूत सिद्धांतों पर। हम्म। पर्यावरण अधिप्रभाव के आकलन का कार्य सर्वप्रथम किस देश में प्रारंभ हुआ? तो यूएसए में। ठीक है। भारत में कब से विभिन्न क्षेत्रों के अंतर्गत पर्यावरण अधिप्रभाव का मूल्यांकन अनिवार्य कर दिया गया? उन्नीस सौ चौरानवे में। पर्यावरणीय अधिप्रभाव मूल्यांकन का निरीक्षण एवं नियंत्रण मुख्यतया किसके द्वारा किया जाता है? तो बीएसआई के द्वारा और जेडएसआई के द्वारा, बायोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया और जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा। ठीक है। प्राकृतिक एवं पारिस्थितिकी संसाधनों के लाभप्रद उपयोग एवं संरक्षण में आधारभूत पारिस्थितिकीय नियमों एवं सिद्धांतों का उपयोग पारिस्थितिकी के किस शाखा में किया जाता है? तो व्यावहारिक पारिस्थितिकी में किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट। हाँ, वर्तमान में विश्व के कितने प्रतिशत भाग पर वन पाए जाते हैं? तो 31% पर, और मिनिमम होना चाहिए 33%। ठीक है, 31% of the world's land surface. ठीक, विश्व के है यहाँ पर विश्व के कितने प्रतिशत पर। ठीक है, सामाजिक वानिकी कार्यक्रम का आरंभ कब किया गया था? तो वर्ष 1976 में।
हरा सोना, हरा सोना की उपमा किसे प्रदान किया गया है? तो वन को। सुंदरलाल बहुगुणा ने गढ़वाल में चिपको आंदोलन सर्वप्रथम कब शुरू किया था? तो वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर में, 1973 में। वन किस सूची का विषय है? तो वन जो है हमारा समवर्ती सूची का विषय है, ठीक है। भूमि उपयोग क्षमता वर्गीकरण के अनुसार किस वर्ग की मृदा वानिकी एवं चारागाह के लिए उत्तम मानी जाती है? तो पांचवा वर्ग जो होता है उसको माना जाता है उत्तम। हाँ, किस वर्ग की मृदा समस्या रहित मृदा मानी जाती है? तो प्रथम वर्ग की मृदा। वन्य जीव संरक्षण के लिए उपयोग की जाने वाली मृदा किस वर्ग में रखी गई है? तो अंतिम वर्ग में, ठीक है, मतलब आठवें वर्ग में, ठीक है। नेक्स्ट, हाँ, भूमि उपयोग क्षमता वर्गीकरण में मृदा को कितने वर्ग में विभक्त किया गया है? तो आठ वर्ग में। कितने प्रतिशत ढाल तक समोच्च रेखीय जुताई प्रभावशाली मानी जाती है? तो आठ प्रतिशत। केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान स्थित है, तो यह है करनाल में। भूगर्भीय क्षरण है प्राकृतिक क्षरण। हम्म। संयुक्त राष्ट्र की पहल पर ग्लोबल वार्मिंग ग्लोबल वार्मिंग की चुनौतियों से निपटने हेतु United Nations Framework Convention on Climate Change U N F C C C का अस्तित्व और प्रभाव, प्रभावी रूप कब सामने आया? तो ये वर्ष उन्नीस सौ बानवे में और वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में, ठीक है। अस्तित्व में आया था उन्नीस सौ बानवे में और प्रभावी जो हुआ उन्नीस सौ चौरानवे में, ठीक है। U N F C C C के तीसरे सम्मेलन की क्या उपलब्धि थी? तो क्योटो प्रोटोकॉल की स्वीकृति, और स्वीकृति कब मिला? 11 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानवे में, 1997 में, ठीक है। और U N F C C का नाम है United Nation Framework Convention on Climate Change, ठीक है। अस्तित्व में आया उन्नीस सौ बानवे में, प्रभावी हुआ उन्नीस सौ चौरानवे में। वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया एग्जाम में। क्योटो प्रोटोकॉल कब प्रभावी हुआ था? तो 16 फरवरी 2005 में। स्वीकृति मिला मिला था उन्नीस सौ सत्तानवे में, ये याद रखना जरूरी है। और प्रभावी कब हुआ? 2005 में, ठीक है।
हाँ, क्योटो प्रोटोकॉल की द्वितीय प्रतिबद्धता अवधि के तहत औद्योगिक देशों को उन्नीस सौ नब्बे के स्तर से न्यूनतम 18 प्रतिशत की कटौती पर लाने की क्या समयावधि है? तो क्रमशः 2013 से 2020 के बीच, ठीक है। हम्म, नेक्स्ट, भारत ने क्योटो प्रोटोकॉल की द्वितीय प्रतिबद्धता अवधि पर अपनी सहमति कब प्रदान किया? तो 8 अगस्त 2017 को, ठीक है, 2017, ये पूछ सकता है एग्जाम में। U N F C C C के बाली सम्मेलन में कितने देश शामिल हुए थे? तो ये एक सौ बानवे देश, 192 देश सम्मिलित हुए थे। भारत का प्रति व्यक्ति कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन कितना है? तो एक दशमलव सात मीट्रिक टन। और ये रिपोर्ट है वर्ष 2016 में। करंट में जब क्लास चलेगा तो उसको हम फिर नया ये सब डिस्कस डिस्कस करेंगे, अपडेट करेंगे, जो भी इन्वायरमेंट हुआ, पॉलिटी हुआ और सब्जेक्ट जैसे इकोनॉमिक्स हुआ, तो एग्जाम के एक महीना पहले सारी सीरीज चलेंगे करंट के और सारी चीज़ें अपडेट किया जाएगा, ठीक है। हम्म। कार्बन डाइऑक्साइड के कुल वैश्विक उत्सर्जन में भारत की हिस्सेदारी लगभग कितने प्रतिशत है? तो छः दशमलव नौ तीन प्रतिशत, ठीक है, छः दशमलव नौ तीन प्रतिशत, ठीक। हम्म। हाँ, अब है COP, COP twenty two twenty four का सम्मेलन वर्ष 2018 में पोलैंड में संपन्न हुआ। अगला कहाँ होगा? मतलब ये उस समय कॉप ट्वेंटी फाइव जो है तो ये चिली 2019 में, ठीक है। और बाकी जो है सब करंट में डिस्कस किया जाएगा, ठीक है। अभी लेटेस्ट वाला जो भी आएगा करंट में उसको डिस्कस किया जाएगा। जिनेवा प्रोटोकॉल 1925 किससे संबंधित है? तो ये जो है रासायनिक एवं जैविक हथियार के प्रतिषेध से है। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी, ठीक है, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का शुभारंभ कब हुआ था? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, 5 जून 1972 को स्टॉकहोम सम्मेलन के दौरान शुरू हुआ था, ठीक है, 1972। विश्व का सबसे बड़ा वन्य जीव संरक्षण समझौता कौन सा है? तो यह है साइट्स, साइट्स, ठीक है, साइट्स, साइट्स उन्नीस सौ तिहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी थ्री। हाँ, आधारी समझौता का संबंध किससे है? तो खतरनाक निर्गमी कचरों की सीमा पार आवागमन और उनके निपटारे से है, निपटारे से है, ठीक है। हाँ, वियना कन्वेंशन किससे संबंधित है? तो वियना कन्वेंशन जो है ओजोन परत के संरक्षण से संबंधित है। हाँ, अंतर्राष्ट्रीय ओजोन संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो 16 सितंबर को मनाया जाता है। पृथ्वी शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ बानबे में किस व्यापक कार्यवाही योजना को स्वीकृत किया गया? तो एजेंडा 21 को जो है स्वीकृत किया गया था। ठीक। टिकाऊ विकास के लिए समर्पित शिखर सम्मेलन कौन सा था? तो पृथ्वी शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ बानबे में। ठीक। क्योटो प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? ग्रीन हाउस गैस के उस ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन में कमी लाने से संबंधित है। वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है। उन्नीस सौ सत्तानबे में अनुमोदित क्योटो प्रोटोकॉल कब लागू किया, कब लागू हुआ? तो वर्ष 2005 में, फरवरी 2005 में। ठीक है। कॉप के किस सम्मेलन में क्योटो प्रोटोकॉल को स्वीकृत किया गया था? तो कॉप के तीसरे, कॉप थ्री, तीसरे कॉप सम्मेलन उन्नीस सौ सत्तानबे में क्योटो जापान में। ठीक है। पहला कॉप सम्मेलन कब आयोजित किया गया था? तो वर्ष उन्नीस सौ पंचानबे में। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी का मुख्यालय कहाँ है? तो नैरोबी में है और नैरोबी, नैरोबी केन्या में पड़ता है। आईपीसीसी की पहली रिपोर्ट कब प्रकाशित हुई? वर्ष 1990 में। क्योटो प्रोटोकॉल पर ऑस्ट्रेलिया ने कब हस्ताक्षर किया? तो दिसंबर 2007 में। कॉप, कॉप का पूरा नाम है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 18 और कॉप 19 का सम्मेलन कब और कहाँ संपन्न हुआ? तो कॉप 18 का आयोजन 26 नवंबर से 7 दिसंबर 2012 को कतर की राजधानी दोहा में। ठीक है, पूछ सकता है ये 2012 का है, 2012 बहुत चर्चा रहा, उसी समय जो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो है चर्चा में रहा है। ठीक है, तो ये पूछ सकता है। और कॉप 19 का आयोजन 11 नवंबर 2013 को वर्षा पोलैंड में आयोजित किया गया था। ठीक है। हम्म। और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो है हमारा एसडीजी, तो एसडीजी जो है इसमें 17 गोल हैं। ठीक है, और जिसको वर्ष 2030 तक जो है प्राप्त करना है। ठीक। हम्म। नेक्स्ट, हाँ ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट ये भी है। हाँ, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल 16 सितंबर उन्नीस सौ सतासी का संबंध किससे है? तो ओजोन परत को क्षीण करने वाले पदार्थों के बारे में। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। क्योटो प्रोटोकॉल से कौन सा देश अलग हो गया है? ठीक है, तो कनाडा अलग हुआ था वर्ष 2011 में, बस ये याद रखना। प्रथम विश्व जलवायु सम्मेलन कब और कहाँ आयोजित किया गया? तो वर्ष उन्नीस सौ उन्यासी में, 1979 में, जिनेवा स्विट्जरलैंड में। ठीक है।
प्रथम विश्व जलवायु सम्मेलन है ये। द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन कब आयोजित हुआ? तो उन्नीस सौ सत्तानवे में, 1997 में न्यूयॉर्क में। और पृथ्वी सम्मेलन प्लस फाइव के नाम से भी इसको जाना जाता है, ठीक है। क्योटो प्रोटोकॉल उन्नीस सौ सत्तानवे, जिस पर भारत ने वर्ष 2002 में हस्ताक्षर व अनुमोदन किया, अन्य किस संज्ञा से अभिहित किए जाते हैं? तो विश्व पर्यावरण सम्मेलन व ग्रीन हाउस सम्मेलन। हम्म। अब देखते हैं, तो देखते हैं ड्रेको। तो ड्रेको जो है यह मलेशिया में पाई जाने वाली छिपकली है, जो दीवारों व वृक्षों पर चल सकने के अतिरिक्त उड़ान भरने का आनंद भी लेती हैं, ठीक है। और यह है ड्रेको, इसका नाम है, ठीक। इसी प्रकार हाँ, एक्सोकीटस मछली, रैकोफोरस मेढक और लीमर नामक स्तनधारी भी उड़ान भरने में सक्षम होते हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट कुछ फैक्ट्स हैं जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। वाइपेरा रसेली, वाइपेरा रसेली सांप, यह सांप अन्य सांपों से इस मायने में भिन्न है कि यह अंडा देने के बजाय बच्चे का जनन करता है, ठीक है। इसी प्रकार शोलियोडान नामक मछली भी अंडा देने की जगह बच्चे को, बच्चों को जन्म देती है, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। अब नेक्स्ट देखते हैं एस्कीमो। एस्कीमो के बारे में देखते हैं। तो यह उत्तरी ध्रुव के आसपास वाले देशों जैसे कनाडा तथा ग्रीनलैंड में रहते हैं, ठीक है। ये उत-, ये हमारा हो गया गोलार्ध, और ये ऊपर वाला उत्तरी गोलार्ध, और ये साउथ गोलार्ध, और बीच में इक्वेटर होता है, ठीक है। तो हाँ, तो वही कनाडा तथा ग्रीनलैंड में रहते हैं। एस्कीमो जो है उत्तरी ध्रुव के आसपास, मतलब इस एरिया में जो है कनाडा और ग्रीनलैंड में रहते हैं। सर्दी से बचने के लिए ये बर्फ के घरों, जिनको इग्लू कहते हैं, निवास करते हैं, ठीक है। हम्म, ठीक। अब नेक्स्ट देखते हैं युगलीना। युगलीना, तो युगलीना यह एक ऐसा जीव है जिसमें जंतु तथा पादप दोनों के गुण पाए जाते हैं, अतः यह जंतु पादप के बीच की कड़ी माना जाता है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है कि कौन, अतः यह जंतु और पादप के बीच में कड़ी माना जाता है, ठीक है। तो पूछ सकता है कि निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा जीव है जो जंतु और पादप के बीच कड़ी माना जाता है, तो इसका नाम है युगलीना, और ये एग्जाम में पूछा भी गया है, ठीक है। इसी प्रकार विषाणु सजीव व निर्जीव दोनों होते हैं। वायरस, वायरस जो होते हैं वो हमारे सजीव और निर्जीव दोनों हो, दोनों होते हैं।
आर्कियोप्टेरिस पक्षी, आर्कियोप्टेरिस पक्षी वह सरीसृप का संयोजक जंतु है, जबकि प्रोटोथेरिया सरीसृप व स्तनधारी के मध्य कड़ी माने जाते हैं। ठीक है, ये ध्यान रखना इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है। एकिडना, एकिडना और फ्लैटिपस, एकिडना और फ्लैटिपस ऑस्ट्रेलिया में पाए जाने वाले दो ऐसे स्तनधारी हैं जो सामान्य स्तनधारियों के गुण बच्चा जनने, बच्चा जनने के विपरीत अंडा देते हैं। ठीक है, मतलब ये अंडा देते हैं। ठीक है, और ये दोनों सरीसृप और स्तनधारी के बीच कड़ी माना जाता है इनको। इन दोनों को जो है सरीसृप और स्तनधारी के बीच कड़ी माना जाता है। कंगारू रैट, कंगारू रैट के बारे में देखते हैं। तो यह उत्तरी अमेरिका या उत्तरी अमेरिका के दक्षिण पश्चिम रेगिस्तान में पाए जाने वाला चूहे के समान स्तनधारी है। यह अपना पूरा जीवन बिना पानी पिए काट देता है। तो ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है, पूछ सकता है कंगारू रैट, कंफ्यूज हो जाते हैं लोग। हाँ, वैम्पायर चमक चमगादड़, तो इसके बारे में देखते हैं। मध्य और दक्षिण अमेरिका में पाए जाने वाले वैम्पायर चमगादड़ का स्वभाव अन्य चमगादड़ों के स्वभाव से भिन्न होता है। यह खतरनाक माना जाता है और मनुष्य सहित अन्य जंतुओं का खून चूस लेने में माहिर होता है। ठीक, आगे देखते हैं। हाँ, अब नेक्स्ट है बलुई और लवणीय क्षेत्र एक पशु जाति का आवास है। इस क्षेत्र में उस पशु का कोई परभक्षी परभक्षी नहीं है, किंतु आवास ध्वंस होने के कारण उसका अस्तित्व खतरे में है। यह पशु कौन सा हो सकता है? I S दो हज़ार ग्यारह में, I S दो हज़ार ग्यारह में पूछा गया है। ठीक है, तो इसका यह है भारतीय वन्य गधा, भारतीय वन्य गधा। ठीक है, क्योंकि वन्य गधा का प्राकृतिक आवास कच्छ का रन है। इस क्षेत्र में इसका कोई परभक्षी नहीं है, किंतु आवास के सीमित होने होते जाने के कारण इसका अस्तित्व जो है खतरे में है। ठीक, हम्म, अब हम देखते हैं स्लोथ। अमेरिका के जंगलों में पाए जाने वाला बंदर के समान स्तनधारी है। यह अपना पूरा जीवन वृक्षों पर उल्टा लटक कर बिताता है। ठीक है, हाँ। कैसोवरी, न्यूगिनी, न्यूगिनी में पाए जाने वाली कैसोवरी संसार की सबसे क्रोधी और खतरनाक चिड़िया मानी जाती है। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं।
लेमिंग, तो लेमिंग के बारे में देखते हैं। ये चूहे के सदृश दांत से कुतरने वाला जीव है जो स्वीडन, नॉर्वे के आसपास के क्षेत्र में पाया जाता है। जब किसी स्थान पर इनकी जनसंख्या में अधिक वृद्धि होती हो जाती है तो ये उस स्थान को छोड़कर भोजन की तलाश में चले जाते हैं और लाखों की संख्या में आसपास के समुद्र में कूदकर जान दे देते हैं। ठीक है, हम्म, इनका नाम है लेमिंग। अब हम देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण पुरस्कार और इसका स्थापना कब हुआ और कौन प्रदान करता है, ये देखते हैं बस। ठीक है, हम्म, तो इंदिरा गांधी पर्यावरण पुरस्कार, ठीक है, तो इस राशि राशि जो है तो संगठन की श्रेणी में पाँच लाख रुपए दिया जाता है। ठीक है, और प्रत्येक के दो पुरस्कार होते हैं। ठीक है, व्यक्ति श्रेणी में तीन को लोगों को दिया जाता है और पाँच लाख और तीन लाख और दो लाख। ठीक है, तीन व्यक्ति को इसमें पाँच लाख एक व्यक्ति को, दूसरे व्यक्ति को तीन लाख और तीसरे को जो है दो लाख दिया जाता है। और संगठन की श्रेणी में जो है दो पुरस्कार, प्रत्येक को दो पुरस्कार दिए जाते हैं, पाँच लाख। ठीक है, स्थापना इसका हुआ था वर्ष उन्नीस सौ सतासी, नाइनटीन एट्टी सेवन में प्रदान करते हैं भारत सरकार के द्वारा। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हाँ, इंदिरा प्रियदर्शनी पुरस्कार तो ढाई लाख इसमें दिए जाते हैं और उन्नीस सौ छियासी से दिए जा रहे हैं पर्यावरण और वन मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा। महावृक्ष पुरस्कार पच्चीस हजार रुपये दिए जाते हैं तिरानबे चौरानबे से राष्ट्रीय वनारोपण एवं पारिस्थितिकी विकास बोर्ड के द्वारा। ठीक है, विशिष्ट वैज्ञानिक पुरस्कार तो बीस बीस हजार रुपये, ये सब एग्जाम में उतना नहीं आते हैं, फिर ऐसे देख लेते हैं। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे से दिया जा रहा है पर्यावरण एवं वन मंत्रालय के द्वारा, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है। राजीव गांधी वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार एक लाख रुपए दिए जाते हैं और किसके द्वारा? पर्यावरण एवं वन मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ, राष्ट्रीय प्रदूषण निवारण पुरस्कार एक लाख रुपए दिए जाते हैं वर्ष उन्नीस सौ बानवे से पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा। हम्म, अब इसमें देखते हैं इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। पचास से पचास से अधिक देशों द्वारा समर्थित संयुक्त राष्ट्र का मौसम परिवर्तन समझौता 21 मार्च उन्नीस सौ चौरानबे को प्रभावी हुआ था। ठीक है, ये याद डेट याद रखना जरूरी है। ठीक, हाँ हाँ, अन्नामलाई श्रेणी, अन्नामलाई श्रेणी जो पश्चिमी घाट में स्थित है, ये है पश्चिमी घाट, ये ठीक, पश्चिमी घाट में स्थित इंदिरा गांधी वन्य जीव अभयारण्य जो कि तमिलनाडु में स्थित है, में अवस्थित टॉप शिल्प एक डेरा की संज्ञा है। ठीक है, हम्म, अब नेक्स्ट देखते हैं।
बुंदाला जीवमंडल के बारे में देखते हैं। बुंदाला, ठीक, यह श्रीलंका के दक्षिणी पूर्वी तट पर स्थित एक जैव रिजर्व है। ठीक है, क्या है? जैव रिजर्व है और श्रीलंका के दक्षिणी पूर्वी तट पर स्थित है, जिसे वर्ष 2005 में यूनेस्को ने मानव तथा जीवमंडल मैप तंत्र में सम्मिलित कर लिया है। एक समुद्री सेंचुरी जिसकी सीमा के अंतर्गत प्रवाल भित्तियाँ, डॉल्फिन, मोलस्का, कछुए एवं समुद्री पक्षी हैं। भारत में सर्वप्रथम लक्षद्वीप में जो है स्थापित किया गया। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं आकलकांट जीवाश्म पार्क। आकलकांट जीवाश्म पार्क, यह जीवाश्म पार्क मरु राष्ट्रीय उद्यान जैसलमेर का एक भाग है। ज्ञातव्य है कि मरु राष्ट्रीय उद्यान काले मृगों एवं ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के लिए ख्यातिलब्ध है। अब देखते हैं बूंदी शैली। बूंदी शैली तो राव सुजान सिंह के समय विकसित इस शैली में पशु पक्षियों के चित्रण को महत्व दिया दिया गया है। ठीक है, थैंक you. Channel को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। ठीक है।